वेलकम स्टूडेंट्स, अब हम नेक्स्ट इलस्ट्रेशन देखेंगे, इलस्ट्रेशन नंबर 17। ये है preparation of balance sheet of the reconstituted firm, यानी अगर किसी असेट्स की वैल्यू चेंज में चेंजेस आते हैं, लाइबिलिटी की वैल्यू में चेंजेस आते हैं, तो उन चेंजेस के बाद नई बैलेंस शीट को कैसे प्रिपेयर किया जाए, ये उससे रिलेटेड, अ, इलस्ट्रेशन है। क्वेश्चन है, Ashok, Bhim and Chetan were partners in a firm sharing profit in the ratio of three ratio two ratio one. Ashok, Bhim और चेतन तीन पार्टनर थे, थ्री टू वन में अपना प्रॉफिट शेयर कर रहे थे। बैलेंस शीट के अकॉर्डिंग लायबिलिटी साइड में क्रेडिटर्स थे 1 लाख रुपीस के, बिल्स पेबल की वैल्यू थी 40,000, जनरल रिजर्व था 60,000 और कैपिटल थी अशोक, भीम और चेतन की 2 लाख, 1 लाख और 50,000, यानी टोटल 3,50,000। असेट्स में लैंड थी 1 लाख रुपीस की, बिल्डिंग थी 1 लाख रुपीस की, प्लांट की वैल्यू 2 लाख रुपीस की थी, स्टॉक 80,000 का था, डेटर 60 के थे और बैंक 10,000 रुपीस का था। टोटल था बैलेंस शीट का 5,50,000 रुपीस दोनों साइड का। नीचे कह रहा है कि Ashok, Bhim and Chetan decided to share future profit equally, यानी अब जो पहले 3 2 1 था उसे चेंज करके वो इक्वल करना चाहते हैं, यानी 1 रेशियो 1 रेशियो 1। उसके लिए चेंजेस जो हैं, गुडविल, अ, फर्म की कैलकुलेट की गई 3 लाख रुपीस, लैंड की नई वैल्यू 160 हो गई। यहाँ देखिए लैंड पहले थी 1 लाख रुपीस की और अब नई वैल्यू कितनी हो गई 160। तो इसका मतलब क्या हुआ कि लैंड की वैल्यू 60,000 रुपीस इंक्रीज हो गई। बिल्डिंग डेप्रिशिएटेड बाय 6%, मैंने आपको कल के वीडियो में बताया था कि बाय का मतलब इतने परसेंट से कम हुई है, तो यानी बिल्डिंग की वैल्यू है 1 लाख छह परसेंट कम हो रही है, यानी 6,000 रुपीज इसकी वैल्यू कम हो रही है। Creditors of 12,000 were not likely to be claimed and hence be written off. Creditors 12,000 रुपए के अब हमें पे नहीं करने होंगे, इसलिए उनकी वैल्यू को कम करना है। क्रेडिटर्स यानी लायबिलिटी कम हो रही है ये 12,000 रुपीज से, क्योंकि वो हमें पे नहीं करनी है। Prepare the REVALUATION account, PARTNER CAPITAL and balance sheet of the reconstituted firm. REVALUATION account बनाना है, पार्टनर की कैपिटल और बैलेंस शीट। देखिए क्वेश्चन में ऐसा कहीं नहीं कहा गया है कि हमें नई वैल्यू शो करानी है या पुरानी ही वैल्यू शो करानी है। अगर क्वेश्चन में कोई भी इंडिकेशन ना हो तो हम हमेशा असेट्स और लायबिलिटी की जो वैल्यू चेंज हुई है उनको शो करते हैं, और यानी जो REVALUATION का प्रॉफिट लॉस है उसको पुराने रेशियो में डिवाइड करते हैं। तो देखिए पहले हम कुछ रफ कैलकुलेशन कर लेते हैं, वर्किंग नोट प्रिपेयर कर लेते हैं। वर्किंग नोट के लिए सबसे पहले अशोक, भीम और चेतन का ओल्ड रेशियो था 3 रेशियो 2 रेशियो 1 और नया वो क्या करना चाह रहे हैं 1 रेशियो 1 रेशियो 1। तो गेन और सेक्रीफाइस निकाल लेते हैं क्योंकि हमको नई वैल्यू शो करनी है। अशोक को पहले मिल रहा था 3/6 और नए के अकॉर्डिंग मिलेगा 1/3।
सिक्स और थ्री का एलसीएम सिक्स ही होता है, सिक्स वन जा सिक्स, वन थ्री जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, टू वन जा टू, थ्री माइनस टू यानी वन अपॉन सिक्स पॉजिटिव, यानी ये सेक्रीफाइस कर रहा है। भीम पहले टू अपॉन सिक्स मिल रहा था और अब वन अपॉन थ्री मिल रहा है, तो टू थ्री जा सिक्स यानी ये वन अपॉन थ्री ही है, वन अपॉन थ्री में से वन अपॉन थ्री माइनस करोगे जीरो, यानी कोई गेन नहीं, कोई सेक्रीफाइस नहीं। चेतन को पहले वन अपॉन सिक्स मिल रहा था और नए के अकॉर्डिंग वन अपॉन थ्री मिलेगा, यानी सिक्स और थ्री का एलसीएम सिक्स, सिक्स वन जा सिक्स और थ्री टू जा सिक्स, यानी वन माइनस टू यानी माइनस का वन अपॉन सिक्स नेगेटिव आ रहा है, मतलब गेन कर रहा है ये। यानी अशोक हमारा सेक्रीफाइसिंग पार्टनर है, चेतन हमारा गेनिंग पार्टनर है। फर्म की गुडविल क्वेश्चन में आप पढ़ेंगे तो दे रखी है तीन लाख रुपए आपको, तो फर्म की गुडविल दे रखी है थ्री लाख रुपीस। इसमें अशोक का हम सेक्रीफाइस निकालेंगे वन अपॉन सिक्स, तो थ्री लाख रुपीस का वन अपॉन सिक्स कितना आता है, fifty thousand. Same as it is Chetan का अगर हम गेन निकालें, यहाँ पे अशोक का सेक्रीफाइस निकाला था, अगर हम चेतन का अगर हम गेन निकालें तो थ्री लाख रुपीस का इसका भी वन अपॉन सिक्स यानी फिफ्टी थाउजेंड। गुडविल की एंट्री क्या होती है आपको मैंने बता चुका हूँ स्टार्टिंग के वीडियोस में। Gaining partner capital account debit to sacrificing partner capital, तो गेन कौन कर रहा है, चेतन। तो Chetan capital account debit to sacrifice यानी to Ashok capital, fifty thousand rupees से ये एंट्री पास की जाएगी। अब क्वेश्चन में आपको जनरल रिजर्व भी दे रखा है सिक्सटी थाउजेंड रुपीज का, और मैंने बताया कि अगर डिस्ट्रीब्यूट अगर कुछ इन्फॉर्मेशन ना हो तो ये ओल्ड रेशियो में डिवाइड किया जाता है, अगर डिस्ट्रीब्यूट करना नहीं चाहते तो गेन सेक्रीफाइस होता है, लेकिन यहाँ पे कोई इन्फॉर्मेशन है नहीं तो मतलब ओल्ड रेशियो में ही इसको हम राइट ऑफ कर देंगे। तो जनरल रिजर्व दे रखा है सिक्सटी थाउजेंड का क्वेश्चन में यहाँ पे जो दे रखा है, और ओल्ड रेशियो यानी three ratio two ratio one में इसको हम डिवाइड करेंगे तो थर्टी, ट्वेंटी और टेन थाउजेंड रुपीज आएगा। अब स्टार्ट करते हैं हम मेन क्वेश्चन को, REVALUATION अकाउंट बनाते हैं। मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था फॉर्मेट में असेट्स की वैल्यू बढ़ती है बाय में आएगा, असेट्स की वैल्यू कम होती है टू में आएगा, लाइबिलिटी की वैल्यू बढ़ती है टू में आएगा, लाइबिलिटी की वैल्यू कम होती है बाय में आएगा। तो सबसे पहले लैंड की वैल्यू 160 हो गई, जबकि पहले थी लैंड की वैल्यू 1 लाख, अब कितनी हो गई 160, यानी 60,000 बढ़ गई। तो हम यहाँ पर बाय लैंड और 60,000 रुपीस लिखेंगे। आगे कह रहा है कि building depreciated by 6%, building की वैल्यू 1 लाख से 6% कम हो गई, यानी 1 लाख का 6% 6,000, तो टू बिल्डिंग 6,000 रुपीज। और लास्ट पॉइंट कह रहा है कि क्रेडिटर बारह हजार रुपए के हमें अब पे नहीं करने, यानी कम करने हैं। क्रेडिटर यानी लाइबिलिटी, लाइबिलिटी कम हो रही है यानी बाय साइड में आएगा, by creditor twelve thousand rupees. और कोई एसेट्स लाइबिलिटी पे कोई इफेक्ट आया नहीं है। तो देखिए टोटल लगाएंगे 60 प्लस 12 72,000, 72,000 को यहाँ लिखा, इसमें से 6,000 का अमाउंट माइनस किया तो प्रॉफिट आया 66,000।
तो इसे to profit transfer to Ashok capital, Bhim capital और चेतन कैपिटल, और इस 66,000 को ओल्ड रेशियो में हमने डिवाइड कर दिया three ratio two ratio one में, तो ये अमाउंट हो गया 33,000, 22,000, 11,000। अब पिछले वीडियो में मैंने आपको PARTNER CAPITAL का फॉर्मेट लिखाया था, वही है पर्टिकुलर और अमाउंट के तीन कॉलम, क्योंकि तीन पार्टनर हैं, सेम डेबिट साइड में पर्टिकुलर अमाउंट के तीन कॉलम। स्टार्टिंग बताई थी मैंने कि सबसे पहले होती है कि पार्टनर्स की पुरानी वाली कैपिटल लिखी जाती है। तो देखिए क्वेश्चन में बैलेंस शीट की लाइबिलिटी में यहाँ पे कैपिटल दे रखी है अशोक, भीम और चेतन की two lakh one lakh fifty thousand. तो हमने सबसे पहले बाय बैलेंस बीडी के नाम से टू लाख ए के कॉलम में, अशोक के कॉलम में, भीम के कॉलम में वन लाख और चेतन के कॉलम में फिफ्टी थाउजेंड रुपीज लिख दिए। आपको फॉर्मेट याद हो तो मैंने पिछले में लिखाया था कि बाद में रिजर्व बांटते हैं ओल्ड रेशियो में, तो क्वेश्चन में जो रिजर्व दे रखा है जो हमने यहाँ पे डिवाइड किया था मैंने आपको जनरल रिजर्व सिक्सटी थाउजेंड, वो यहाँ पे लिख देंगे by general reserve thirty thousand, twenty thousand, ten thousand rupees. इसके बाद मैंने आपको कल के फॉर्मेट, पिछले वीडियो के फॉर्मेट में REVALUATION से अगर प्रॉफिट हो रहा है तो वो डिवाइड होगा पार्टनर्स में, तो REVALUATION हमने यहाँ पे ही बनाया और प्रॉफिट हुआ है ये वाला thirty three, twenty two, eleven, तो by revaluation thirty three thousand, twenty two thousand, eleven thousand. ठीक है, अब आ जाइए मेन टॉपिक पर। हमने गुडविल की ये वाली एंट्री पास की थी, Chetan capital account debit to Ashok capital. आपको इलेवेंथ में लेजर बनाना याद होगा कि पोस्टिंग कैसे की जाती थी। आपने उसमें कॉन्ट्रा एंट्री भी देखी थी जहां पे कैश लिखते थे पर अमाउंट डालते थे बैंक वाले कॉलम में, और बैंक लिखते थे तो अमाउंट डालते थे कैश वाले कॉलम में। यही चीज है कि चेतन के लेजर में हम लिखेंगे टू अशोक, लेकिन अमाउंट डालेंगे चेतन के कॉलम में, और बाय लिखेंगे चेतन पर अमाउंट डालेंगे अशोक के कॉलम में, सेम फिफ्टी थाउजेंड। तो यानी इसी की है, यहाँ पे दिखेगा, छुपाएंगे तो आपको क्या दिखाई दे रहा है, टू अशोक कैपिटल। तो यहाँ पे आप देखिए मैंने यहाँ पे लिखा है टू अशोक कैपिटल पर अमाउंट डाला है चेतन के कॉलम में कॉन्ट्रा एंट्री की वजह से फिफ्टी थाउजेंड। और इसे छुपाएंगे तो ये आएगा बाय चेतन, ये मैंने यहाँ लिखा है बाय चेतन कैपिटल, लेकिन अमाउंट डाला है मैंने अशोक के कॉलम में फिफ्टी थाउजेंड रुपीज। अब टोटल लगाना है, इसका total two lakh thirty, thirty three और फिफ्टी थाउजेंड है, three lakh thirteen thousand, three lakh thirteen thousand यहाँ लिखा मैंने, यहाँ पे कोई अमाउंट माइनस करने के लिए है नहीं, तो बैलेंस भी three lakh thirteen thousand rupees ही हो जाएगा। भ-, जो भीम है उसका total one lakh plus twenty plus twenty two, one lakh forty two thousand, one lakh forty two thousand मैंने यहाँ लिखा और वन फोर्टी टू में से यहाँ पे भी माइनस नहीं किया तो बैलेंस वन फोर्टी टू ही आ गया। Chetan fifty thousand, sixty thousand, seventy one thousand, seventy one thousand को मैंने यहाँ लिखा, पर इसमें मैंने गुडविल के फिफ्टी थाउजेंड माइनस किए तो बैलेंस बच गया ट्वेंटी वन थाउजेंड। और इस बैलेंस को हम किस नाम से शो करेंगे, टू बैलेंस सी डी के नाम से, three lakh thirteen thousand, one forty two और ट्वेंटी फोर। अब हमें बनानी है बैलेंस शीट, तो इसके लिए पुरानी बैलेंस शीट देखिए। पुरानी बैलेंस शीट में सबसे पहले क्रेडिटर दे रखे थे वन लाख के, और क्वेश्चन के अकॉर्डिंग बारह हजार रुपए के क्रेडिटर कम हुए हैं। तो देखिए नई बैलेंस शीट में क्रेडिटर वन लाख से बारह हजार कम करते हुए नई बैलेंस शीट में हम एट्टी एट दिखाएंगे।
बीपी थे फोर्टी थाउजेंड के, बीपी की में कोई चेंजेस नहीं आया, जितना पहले था उतना ही अब है, तो नई बैलेंस शीट में बीपी की वैल्यू फोर्टी थाउजेंड रुपीज ही शो कराई जाएगी। अब है जनरल रिजर्व। जनरल रिजर्व को हम पार्टनर्स में बांट चुके हैं, यहाँ पे आपने देखा डिवाइड कर दिया, यानी जनरल रिजर्व पार्टनर में बट गया तो वैसे ही खत्म हो गया। कैपिटल पुरानी थी टू लाख, वन लाख और फिफ्टी थाउजेंड, लेकिन अब हमें वो लिखनी है जो PARTNER CAPITAL के बैलेंस से निकल कर आई है, three lakh thirteen thousand, one lakh forty two thousand और ट्वेंटी वन थाउजेंड। तो यहाँ पे हम लिखेंगे कैपिटल अशोक की थ्री थर्टीन, भीम की वन फोर्टी टू और चेतन की ट्वेंटी वन थाउजेंड, यानी फोर लाख सेवेंटी सिक्स थाउजेंड। अब असेट्स में देखिए लैंड की वैल्यू पहले थी वन लाख और लैंड की वैल्यू बढ़ सिक्सटी थाउजेंड बढ़ी है। तो देखिए नई बैलेंस शीट में land one lakh plus sixty thousand यानी one lakh sixty thousand rupees show कराई जाएगी। बिल्डिंग थी वन लाख की और सिक्स परसेंट की वैल्यू कम हुई थी यानी छह हजार रुपये, तो बिल्डिंग की वैल्यू वन लाख से सिक्स थाउजेंड कम होकर नाइन्टी फोर थाउजेंड। प्लांट दो लाख का है, कोई नीचे इंफॉर्मेशन नहीं है चेंजेस की, तो एज it is दो लाख रुपए लिख देंगे। सेम स्टॉक एट्टी थाउजेंड का है, कोई चेंजेस नहीं हुआ, सेम यहाँ पर एट्टी थाउजेंड लिख देंगे। डेटर्स पहले सिक्सटी थाउजेंड के थे, कोई चेंज नहीं हुआ, सिक्सटी थाउजेंड लिख देंगे। और बैंक टेन थाउजेंड का था, कोई चेंजेस नहीं हुए, टेन थाउजेंड लिख देंगे। अब टोटल लगाएंगे दोनों साइड का टोटल बैलेंस शीट का लायबिलिटी और असेट्स का six lakh four thousand rupees आएगा, जो इक्वल होगा।